सो गाइज हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है जहाँ पर इंटरव्यूअर हमसे पूछ रहा है give an example where median is more useful than mean. ठीक है, let's answer this question. So अगर आपने थोड़ा भी बेसिक डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स पढ़ा होगा तो आपको पता होना चाहिए कि मीन और मीडियन क्या होता है और दोनों में क्या डिफरेंस है। क्वेश्चन आपसे ये पूछ रहा है कि कब कौन सी चीज को यूज करना चाहिए। ओके, सो एक बार पहले डिफाइन कर लेते हैं मीन क्या होता है, मीडियन क्या होता है। मान लो आपके पास एक क्लास में सभी बच्चों के मार्क्स हैं, मान लो क्लास में पचास बच्चे हैं और हर बच्चे के मार्क्स आपके पास हैं out of hundred, like this. इस तरीके से आपके पास हंड्रेड नंबर्स हैं, सॉरी फिफ्टी बच्चों के नंबर्स हैं। ठीक है, अब इस डेटा पे अगर आपको मीन निकालना हो तो मीन कैसे निकलेगा? You would add all of these numbers, आप इन सारे नंबर्स को ऐड कर दोगे और फिफ्टी से डिवाइड कर दोगे, that would be your mean, average basically. ठीक है, मीडियन के केस में आप क्या करते हो कि आप सबसे पहले इन सारे ऑब्जर्वेशंस को, इन सारे नंबर्स को सॉर्ट करते हो, असेंडिंग ऑर्डर या डिसेंडिंग ऑर्डर। लेट्स से हमने असेंडिंग ऑर्डर में सॉर्ट किया, अब ये नंबर्स कुछ ऐसे दिख रहे हैं, ऐसे दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, अब आप क्या करते हो, आप इसका जो मिडिल नंबर है, सबसे बीच वाला जो नंबर है, वही आपका मीडियन होता है। ठीक है, अब अगर ये टोटल नंबर्स ऑड हैं तब तो बीच वाला नंबर होगा, अगर ये नंबर्स इवन है, जैसे हमने 50 स्टूडेंट्स का डेटा लिया तो 50 स्टूडेंट्स में बीच के जो दो नंबर्स होंगे, लेट्स से ट्वेंटी फोर्थ स्टूडेंट और ट्वेंटी फिफ्थ स्टूडेंट, उनके मार्क्स को आप टू से डिवाइड कर दो, वो आपका मीडियन होगा। ठीक है, अब दोनों के दोनों जो ये, अ, अ, नंबर्स हैं, मीन और मीडियन, ये एक्चुअली सेंट्रल टेंडेंसी बताता है आपके डेटा का। Central tendency of your data का मतलब कि आपका डेटा का सेंटर कहाँ पर है, ये खोजने का ट्राई करता है। मीन का भी यही काम है, मीडियन का भी यही काम है। बट क्वेश्चन ये है कि किस सिनेरियो में आप मीडियन को फॉलो करोगे over mean, this is the question. ठीक है, तो बहुत इजी है, अगर आपने कभी भी प्रैक्टिकली काम किया होगा किसी भी डेटा सेट पे तो आपको पता होगा इसका आंसर, बट मैं आपको बताता हूँ। एक सिचुएशन लेते हैं, मान लो हमारे पास एक क्लास है, अ, एक स्कूल में एक क्लास है हमारे पास, या एक कॉलेज में एक क्लास है, और उस क्लास में खूब सारे बच्चे हैं, खूब सारे बच्चे हैं, और उन सबका प्लेसमेंट हुआ थर्ड ईयर में या फोर्थ ईयर में, और ऑन एन एवरेज सभी बच्चों का जो सैलरी लगा वो थ्री लैक्स, फाइव लैक्स, फोर लैक्स के अराउंड ही लगा।
बट उनमें से एक बच्चा था, उसने अपना स्टार्टअप किया और उसने फंडिंग उठाई और उसने करोड़ों की फंडिंग उठाई और वो अपने ही स्टार्टअप का सीईओ बन गया और इसने अपनी सैलरी रखी है वन करोड़ रुपीस। ठीक है? तो अब अगर मैं पूछूँ कि बताओ भाई इस क्लास का सैलरी के हिसाब से परफॉर्मेंस कैसा है, तो दो अप्रोचेज हैं, या तो आप मीन निकाल दो या तो आप मीडियन निकाल दो। अगर आप मीन निकालोगे तो देखो क्या होगा, आपके पास तीन लाख होगा, चार लाख होगा, फिर से तीन लाख होगा, फिर से चार लाख होगा, बट फिर हंड्रेड भी तो होगा, एक करोड़ वाला बंदा। अब इस हंड्रेड की वजह से क्या होगा कि आपका जो मीन है वो ऊपर चला जाएगा और ऐसा हो सकता है कि आपका एवरेज सैलरी आ जाए थर्टी टू एलपीए, राइट, जो कि गलत बात है। आपके इस क्लास का average salary is not thirty two LPA, ये तीन चार पांच के रेंज में होना चाहिए। बट इस एक शर्मा जी के बेटे की वजह से, आउटलायर की वजह से स्क्यू कर गया हमारा मीन। अगर आपने इस सिचुएशन में मीडियन लिया होता तो क्या होता, मीडियन अगर आप लेते तो आप सबसे पहले सॉर्ट करते अपने डेटा को और ऑब्वियसली आपका वन सी आर वाला बंदा लास्ट में आता, तो बीच में से कोई बंदा होता चार या पांच टाइप का जो आपका आंसर होता, जो कि ज्यादा सही है रियलिटी के। तो इन शॉर्ट अगर आपको आंसर मैं बताऊं तो if your data has outliers तो फिर यू शुड प्रेफर मीडियन, ज्यादा सही, अ, आपको रियलिटी के पास रखेगा। अगर आउटलायर्स नहीं है then you can go with mean, फिर वो आपको सही बताएगा। This is the answer to this question.